इस विषय पे आप क्या कहना चाहेंगे?
बस एक ही बात है, एक ही नारा, एक ही काम, जय श्री राम, जय श्री राम।
नमस्कार, मैं रेखा दुग्गल, आप देख रहे हैं Open Challenge चौबीस News. आइए रुक करते हैं आज की ताजा खबर की ओर। पूरे देश में हिंदू धर्म के प्रति जागरूकता जगाने के लिए मनाया जाता है ये शौर्य दिवस। हिंदू धर्म के मान सम्मान को बचाए रखने और हिंदुत्व को बनाए रखने के लिए हर साल शौर्य दिवस पूरे देश में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। सतवीर सिंह राठी ने कहा कि हिंदुत्व को बनाए रखना बेहद जरूरी है, क्योंकि अगर हिंदू धर्म बचेगा तभी राम राज्य आएगा। विक्की शर्मा ने कहा कि जो हिंदुत्व को बनाए रखेगा वही देश में राज करेगा। केजरीवाल सरकार के लिए कहा कि इनका काम मुंह पर राम और बगल में छुरा है, क्योंकि दिल्ली सरकार हर विधानसभा के हर वार्ड में ठेके खोलने का जो काम कर रही है वो देश हित में नहीं है। श्री राम मंदिर के निर्माण पर पूरे देश में शौर्य दिवस मनाया जाता है और हिंदुत्व की जीत का जश्न मनाया जाता है। राम मंदिर का निर्माण देश के लिए गर्व की बात है और हिंदू धर्म का गौरव है। यह शौर्य यात्रा दिल्ली के निठारी से शुरू होकर दुर्गा चौक और मंगल बाजार से होती हुई निठारी चौक पर खत्म होगी। इस शौर्य यात्रा में सुरक्षा के बहुत सख्त इंतजाम किए गए हैं। इसमें भारी पुलिस बल तैनात किया गया है। आज पूरे देश में हिंदू धर्म जागरूकता के लिए बड़ी धूमधाम से यह शौर्य रैली निकाली गई है। बहरहाल अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या देश में दोबारा से राम राज्य आएगा और हिंदू धर्म कायम रह पाएगा।
मेरा नाम सतीश गुप्ता है और उत्तरी विभाग से दिल्ली से विश्व हिंदू परिषद धर्म प्रसार अध्यक्ष हूँ।
अंकल जी, जो आज ये विश्व हिंदू परिषद एवं बजरंग दल द्वारा जो कार्यक्रम किया जा रहा है, इस विषय पे आप क्या कहेंगे?
ये जो कार्यक्रम है, एक तो शौर्य दिवस है। शौर्य दिवस वो है जो बाबर का कलंकी ढांचा था उसको बजरंगियों ने ढा दिया और उसमें श्री राम मंदिर भव्य निर्माण हो रहा है। उसकी खुशी में अपने माथे से जो हिंदुओं के माथे पे कलंक लगा हुआ था वो कलंक के टीके को मिटा करके बाबरी ढांचे को गिरा करके श्री राम मंदिर का पुनः निर्माण किया जा रहा है, इस खुशी में। और दूसरा हमारा आज का दिन जो है वो गीता जयंती का है, तो गीता जयंती के उपलक्ष्य में ये सारे बजरंगी आज पद संचलन करेंगे जिला कंझावला के अंदर। और पाँच सौ वर्ष तक इसकी लड़ाई हुई श्री राम मंदिर की, जिसपे वो आताताई देशद्रोही बाबर जिसका ढांचा सभी हिंदुओं ने मिल करके, बजरंगियों ने मिल करके ढा दिया और आज श्री राम मंदिर का भव्य निर्माण हो रहा है।
बुजुर्गों के लिए राम मंदिर की यात्रा कराई जा रही है और दूसरी तरफ हर विधानसभा के अंदर ठेके की अनुमति दी गई है, इस विषय पे आप क्या कहेंगे?
ऐसा है, ये दोगलापन है।
पहले यही लोग श्री राम मंदिर का विरोध करते थे, कहते थे वहाँ हॉस्पिटल बनाया जाए, लेकिन आज कह रहे हैं राम मंदिर बन रहा है तो अब वो कह रहे हैं कि उसकी यात्रा कराई जाएगी। हकीकत में इनका दोहरा चरण है, ये गिरगिट की तरह है, कभी कुछ बोलते हैं कभी कुछ बोलते हैं। इनकी बात का विश्वास करना असंभव है क्योंकि इन्हें अपना ही नहीं पता वो कह क्या रहे हैं और कर क्या रहे हैं।
हम ये कहेंगे कि जहाँ पर एक व्यक्ति को सिर्फ इसलिए, लड़ाई सब जगह होती है, झगड़े विवाद सब जगह होते हैं, मगर किसी एक व्यक्ति को सिर्फ इसलिए टॉर्चर करना कि आप हिंदू कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं और हम इकट्ठे हैं, हम किसी स्पेशल कैटेगरी से आ रहे हैं जी, हमारे सर पे टोपी है या हमने गले में क्रॉस डाल रखा है तो हम तुम्हें दबाते रहेंगे। ऐसी विचारधारा को कुचलने के लिए विश्व हिंदू परिषद की युवा इकाई बजरंग दल हमेशा ही ऐसे हिंदुओं के साथ खड़ी रहती है। आए दिन ये घटनाएं होती हैं कि जरा जरा सी बात पे मॉब लिंचिंग, मॉब लिंचिंग जो शब्द निकाला गया था ना, वो निकाला गया था अखलाक के बाद। मॉब लिंचिंग के सरल शब्द ये हैं कि भाई किसी समूह द्वारा किसी एक व्यक्ति के साथ हिंसात्मक कार्रवाई, मगर वो आप देखिए हिंदुओं के साथ ज़्यादा हुई, मगर किसी ने उनका नाम नहीं लिया मॉब लिंचिंग। एक हमारे मुख्यमंत्री जी ही थे जिनकी नानी जी को तकलीफ थी कि मंदिर टूटेगा, ये मस्जिद टूट के मंदिर बना तो तकलीफ होगी। आज वही है जो अपनी नानी जी की बात को छोड़ते हुए सबको दर्शन करा रहे हैं। कहीं ना कहीं ये हिंदू जागरण है, जो हिंदू जाग रहा है, अपने विचारों को रख रहा है, संगठित हो रहा है, कहीं ना कहीं यही तकलीफ है। और ये सभी को, राजनेताओं को, हमारी खुशी की बात है कि राजनेताओं को भी एहसास हो रहा है कि अब हिंदू संगठित हो रहा है, अब हिंदू जागरण हो रहा है। अब सिर्फ हम एक पक्ष का जय जयकार करके, उनको मान्यता दे के, उनकी इफ्तार पार्टी करके हम नहीं जीत सकते। अब हमें तिलक लगाना होगा, हमें मंदिर जाना होगा, हमें जयकारे लगाने होंगे।
मैं यही शिक्षा देना चाहूँगा कि हमारी जितनी भी युवा पीढ़ी आने वाली, अपने सनातन धर्म पे इतना विश्वास रखे और इस चीज़ को अपने आसपास में, अपने परिवार में ऐसा बना के रखें कि कोई जो हमारी बहन बेटियां होती है या हमारे जो भी भाईचारा वाला बात होती है, जो जातिवाद होती है, वो उसके अंदर जो बटे हुए भी युवा हमारे, कोई जाटव है, कोई बेरवा है, कोई ये है, कोई वो है, हम हिंदू है।
सब एक है।
हिंदू यानी कि एक शक्ति हिंदू की। जो हमारे धर्म परिवर्तन करने का तरीका वो यही होता है कि जातिवाद में बांट रखा हमारे को। मगर।
पांच पांच वार्ड है हमारे क्षेत्र में, पांचों वार्ड में दस ठेके आ रहे हैं, पांचों वार्ड में दस ठेके आ रहे हैं। युवा पीढ़ी नशे में पड़ रही है, इससे कोई मतलब नहीं है। बस जय श्री राम, हमें वो ठेके नहीं खोलने देने।
आप अपने परिचय दे दीजिए।
मेरा नाम सतबीर सिंह राठी, बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद का कार्यकर्ता और उन्नीस सौ बानवे में बाबरी ढांचा गिराने में कार सेवक।
जो आज विश्व हिंदू परिषद एवं बजरंग दल द्वारा जो ये पथ संचलन का प्रोग्राम किया जा रहा है, इस विषय पे आप क्या कहेंगे?
इस विषय पे ये ये कह ये कहा कह रहा हूँ कि उन्नीस सौ बानवे में जो बाबरी ढांचा गिराया गया था, उसकी खुशी में हम ये कार्यक्रम शौर्य दिवस मना रहे हैं और उसी में अपने समाज को जागरूक करने के लिए ये पद यात्रा आज के दिन कर रहे हैं, बारह तारीख बारहवां महीना दो हज़ार इक्कीस। तो विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल जो है, हम इसके सारे के सारे कार्यकर्ता पूरे भारतवर्ष में ये कार्यक्रम हो रहा है और यहाँ जो है जिला कंझावला दिल्ली में भी ये कार्यक्रम हो रहा है और पूरी शक्ति से हम जो है अपने हिंदू धर्म को बचाएंगे और आगे भविष्य के लिए भी अपने संगठन को मजबूत बनाएंगे। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री राम।
हमारे साथ खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Open Challenge twenty four News. नमस्कार।